दोस्तों, आज हम इस वीडियो के अंदर आपको ऐसे डॉग के बारे में जानकारी देने के लिए आए हैं जो दुनिया में सबसे तेज दौड़ने वाला डॉग है और ट्रेन की रफ्तार से वो दौड़ लगाता है। जो सबसे पुरानी प्योर ब्रीड में से एक है वो डॉग है GREYHOUND. GREYHOUND dog, जी हाँ, ये ट्रेन की रफ्तार के साथ दौड़ता है और दुनिया का सबसे तेज धावक ब्रीड में से एक है। यह बर्ड की सबसे अधिक फुर्तीली ब्रीड भी है GREYHOUND. यह 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। तो दोस्तों, 6000 साल पहले की सभ्यता के अवशेषों में GREYHOUND के चित्र भी मिले हैं। इतने लंबे पीरियड को पार करने के बावजूद इस ब्रीड में मामूली सा फर्क पड़ा है और आज भी यों की त्यों ही यह ब्रीड तेजी के साथ दौड़ लगाती है। मध्य एशिया में विकसित हुई इस ब्रीड के डॉग्स को व्यापारी यूरोप ले गए, जहां वे गिफ्ट के रूप में इसका आदान प्रदान किया करते थे। इसका नाम दोस्तों GREYHOUND क्यों पड़ा, इसके पीछे कई सारी अवधारणाएं हैं। माना जाता है कि इसका नाम गेज हाउंड से पड़ा, जिसका अर्थ है डॉग जो नजरों से शिकार करता हो, और गेज शब्द का अर्थ है ग्रेसियन, यानी अद्भुत, आश्चर्यजनक। यह डॉग हिरन, लोमड़ी और खरगोश का शिकार करने में काफी माहिर होता है। तो दोस्तों, डॉग शो में हाउंड ग्रुप के डॉग्स में GREYHOUND सबसे शिखर पर होता है। इसका शरीर दुबला होता है लेकिन मसल्स काफी पावरफुल होते हैं। शरीर की आउटलाइन भी स्पष्ट होती है। लंबा सिर और लंबी गर्दन, मजबूत कंधों के कारण यह काफी खूबसूरत और स्वाभिमानी दिखाई देता है। आंखें तिरछी और चमकदार और कान छोटे और गुलाब के आकार के होते हैं। इसकी पूंछ लंबी, नीचे लटकी हुई और हल्की मुड़ी हुई होती है। GREYHOUND के शरीर पर बाल छोटे लेकिन घने होते हैं और इसका रंग ब्लैक, व्हाइट और जंग के जैसा आसमानी, हल्का पीला, भूरा और चितकबरा पाया जाता है। तो दोस्तों, GREYHOUND ने तो बहुत ही अधिक दुबला और न बहुत अधिक मोटा होना चाहिए। रेसर GREYHOUND dog के खानपान का विशेष ख्याल रखना चाहिए। GREYHOUND एक शिकारी डॉग है, लेकिन यह रेसिंग डॉग के रूप में ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलर है। आज GREYHOUND रेस लोगों के आकर्षण का केंद्र बनी हुई होती है। जुए के रूप में इस दौड़ में लाखों डॉलर की हार जीत का फैसला किया जाता है। बड़े मैदानों में खरगोश का पीछा करने के खेल में यह बड़े ट्रैक में बिजली के चलने वाली लुभावनी चीज के पीछे GREYHOUND को दौड़ाया जाता है। GREYHOUND दौड़ का विकास दोस्तों अमेरिका में हुआ था और आज ब्रिटेन में ऐसे सैकड़ों ट्रैक्स बने हुए थे जिन पर GREYHOUND दौड़ लगाता है। क्रिकेट मैच फिक्सिंग की तरह इसमें भी रेस फिक्सिंग को रोकने के लिए काफी उपाय किए जाते हैं।
Greyhound champion racer dog तैयार करने के लिए काफ़ी ट्रेनिंग देनी पड़ती है दोस्तों। मांसपेशियों की मजबूती के लिए खास तरह की खुराक पिलाई जाती है और 6 महीने की उम्र पर ट्रेनिंग शुरू हो जाती है तथा 15 महीने की उम्र पर ट्रैक पर कम दूरी की रेस में GREYHOUND को ट्रायल दी जाती है। 2 साल की उम्र के बाद ही इसे खरगोश शिकार रेस और ट्रैक रेस के लिए प्रयोग में लाया जाता है। तो ऐसा होता है दोस्तों GREYHOUND, जो दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला डॉग है और ट्रेन के साथ भी यह 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। तो दोस्तों, यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसको अधिक से अधिक शेयर करें और इस पर आवश्यक रूप से कमेंट्स करें। आपके द्वारा किए गए कमेंट्स ही हमको अगली वीडियोस लाने के लिए और नई से नई जानकारियां जुटाने के लिए प्रेरित करते हैं। Thank you friends.